नमस्कार, मैं हूं आपके साथ खुशी और आप देख रहे हैं BVM news. फरीदाबाद टाइम्स में आपका स्वागत है। रुक करते हैं खबरों की ओर। इंडियन नेशनल लोकदल के सुप्रीमो चौधरी ओमप्रकाश चौटाला आज फरीदाबाद पहुंचे। बल्लभगढ़ की अनाज मंडी में उन्होंने कार्यकर्ताओं की बैठक को संबोधित किया। इस मौके पर चौटाला ने यह भी कहा कि किसी भी सूरत में गद्दार कार्यकर्ताओं को वे अपनी पार्टियों में नहीं लेंगे। उन्होंने कार्यकर्ताओं से भी निवेदन किया कि कार्यकर्ता भी इस बात का विशेष तौर पर ध्यान दें कि कोई भी गद्दार पार्टी में शामिल ना हो।
दिखाई दे रहा नजारा बल्लभगढ़ की अनाज मंडी का है, जहां चौधरी ओमप्रकाश चौटाला आज पैरोल पर आने के बाद कार्यकर्ताओं से मिलने पहुंचे। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए चौधरी ओमप्रकाश चौटाला ने कहा कि वह अधिक से अधिक अच्छे लोगों को अपने साथ जोड़ें ताकि आने वाले विधानसभा चुनाव में इनेलो की सरकार बनने में मदद मिल सके। चौटाला ने यह भी कहा कि आज प्रदेश का हर वर्ग बीजेपी सरकार की नीतियों से त्रस्त है, इसलिए कार्यकर्ता जनताओं के बीच में जाकर इनेलो सरकार की नीतियों को जन जन तक पहुंचाएं। हर बार की तरह ओमप्रकाश चौटाला आज भी मीडिया से रूबरू नहीं हुए और उन्होंने यह कह दिया कि मीडिया में उनको ना दिखाया जाए।
एक शब्द भी नहीं। और आपसे भी निवेदन है कि
और आपका वर्चस्व बढ़ रहा है, लोग जन।
मेरी प्रेजेंस अखबार में ना दिखे।
इनेलो के बल्लभगढ़ के अध्यक्ष ललित बंसल की माने तो चौटाला आज कार्यकर्ताओं में जोश भरकर गए हैं। उनकी माने तो उन्होंने साफ तौर पर गद्दार कार्यकर्ताओं को अपनी पार्टी में शामिल न करने की बात कही।
अपने जो पार्टी के कार्यकर्ता थे उन लोगों से रूबरू होने के लिए, मिलने के लिए, उनका हालचाल जानने के लिए हमारे बीच में आए थे और उन्होंने अपना संदेश दिया कि आप संगठित रहो और संगठित रहने से ही पार्टी आएगी, इंडियन नेशनल लोकदल की सरकार बनेगी और जिससे कि हमारे सभी लोगों को यही कह के गए हैं कि भी आप लोग सब इकट्ठे रहो, कार्यकर्ता से ही पार्टी आती है और कार्यकर्ता से ही पार्टी मजबूत होती है। बिल्कुल आप सभी जानते हैं, मेरे को नाम लेने की जरूरत नहीं है। पहले वो हमारी पार्टी में थे, उसके बाद फिर वो कांग्रेस में चले गए, फिर वो हमारी पार्टी में आ गए, हमारी पार्टी से फिर बीजेपी में चले गए। हम मेरे को नाम लेने की जरूरत नहीं है, ये आप सब लोग जानते हैं, जनता जानती है कि वे कौन लोग कहाँ थे और कहाँ हैं।